Lord William Bentinck Bharat के गवर्नर जनरल रहे थे। ये भारत के गवर्नर जनरल थे। Lord William Bentinck 1828 से 1835 तक भारत में शासन किया। इनके द्वारा सामाजिक सुधार, शैक्षणिक सुधार, वित्तीय सुधार, सरकारी सेवा में सुधार के अनेक प्रयास किए गए। सामाजिक सुधार 1829 में सती प्रथा पर राजा राममोहन राय की सहायता से पूर्णता प्रतिबंध कर दिया। 1830 में ठगी प्रथा पर प्रतिबंध लगाया गया। शैक्षणिक सुधार लॉर्ड मैकाले की अध्यक्षता में एक मैकाले आयोग 1835 बनाया गया। इस आयोग ने अपनी शिक्षा की सिफारिश में अंग्रेजी को बताया। 1835 में कोलकाता मेडिकल कॉलेज की स्थापना किया गया। सरकारी सुधार 1833 में चार्टर एक्ट पारित किया गया। इस एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बनाया गया। इस एक्ट के द्वारा कंपनी में कर्मचारी की नियुक्ति करने के लिए सिविल सेवक के लिए योग्यता को आधार बनाया गया। Lord William Bentinck का इतिहास। Lord William Bentinck के कार्यकाल को शांति और सुधारों का कार्यकाल कहा जाता है। 1806 में हुए वेल्लोर विद्रोह के समय Lord William Bentinck मद्रास के गवर्नर थे। Lord William Bentinck के ही कार्यकाल में राजा राम मोहन राय के सहयोग से 14 दिसंबर अठारह को एक कानून बनाकर सती प्रथा को अवैध घोषित कर दिया था, क्योंकि उस वक्त की वार्षिक रिपोर्टों में प्रत्येक वर्ष 700 से ज्यादा महिलाओं को सती प्रथा के नाम पर जिंदा जला दिया जाता था। Lord William Bentinck के द्वारा शुरुआत में यह कानून सिर्फ बंगाल की महिलाओं के लिए ही लागू किया गया था। Lord William Bentinck के ही कार्यकाल में ठगी प्रथा का अंत किया गया था। ठगी प्रथा ज्यादातर मध्य प्रदेश के क्षेत्रों में ही होती थी, इसीलिए Lord William Bentinck ने जबलपुर में एक औद्योगिक विद्यालय की स्थापना की, जहां पर ठगों को ऐसे व्यक्ति जिनकी उम्र 18 वर्ष से कम हो शिक्षित करके उन्हें सभ्य व्यक्ति बनाने का काम किया जाता था। Lord William Bentinck के द्वारा 1830 तक ठगी प्रथा का अंत पूरी तरह से कर दिया गया था। 1831 में Lord William Bentinck ने मैसूर को अंग्रेजी साम्राज्य का हिस्सा बना लिया था। लॉर्ड कॉर्नवालिस के कार्यकाल में भारतीय व्यक्तियों को सरकारी पदों पर नियुक्त करना बंद कर दिया गया था, परंतु 1833 में Lord William Bentinck ने भारतीय व्यक्तियों को फिर से सरकारी पदों पर नियुक्त करना शुरू कर दिया था।
1833 का चार्टर एक्ट। एक डॉट इसी एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया था और इस तरह से भारत का पहला governor general Lord William Bentinck को माना जाता है। दो डॉट इस एक्ट के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के सभी व्यापारिक अधिकार समाप्त कर दिए गए थे। अब केवल ईस्ट इंडिया कंपनी का काम भारत पर शासन करना रह गया था। तीन डॉट भारत में दास प्रथा को कानून के विरुद्ध घोषित किया गया था। चार डॉट इसी अधिनियम के द्वारा धर्म, जन्मस्थान, मूलवंश और रंग के आधार पर किसी व्यक्ति के साथ कोई भेदभाव नहीं किया गया था। पाँच डॉट गवर्नर जनरल को पूरे देश के लिए एक ही बजट को तैयार करने का अधिकार भी इसी एक्ट के द्वारा प्रदान किया गया था। Lord William Bentinck ने अफीम की खेती करने के लिए भारतीय किसानों को प्रोत्साहित किया था क्योंकि अफीम के व्यापार से ईस्ट इंडिया कंपनी की आय में वृद्धि होती थी। Lord William Bentinck ने फारसी भाषा के स्थान पर उर्दू भाषा को अदालतों की भाषा बनाया। Lord William Bentinck के ही कार्यकाल 1835 में अंग्रेजी शिक्षा की नींव भारत में रखी गई और कलकत्ता में एक मेडिकल कॉलेज की स्थापना की गई थी, जिसमें अंग्रेजी भाषा में शिक्षा देने की व्यवस्था की गई थी। Lord William Bentinck के कार्यकाल में मानव बलि प्रथा का भी अंत किया गया था, जिसमें भारतीय लोग अपने देवी देवताओं को खुश करने के लिए इंसानों की बलि देते थे। Lord William Bentinck के कार्यकाल में नवजात कन्याओं की हत्या को अवैध घोषित कर दिया था। 1835 Lord William Bentinck का कार्यकाल समाप्त गया और वह इंग्लैंड वापस चले गए थे। Lord William Bentinck का कार्यकाल 1828 से 1835 के मध्य में था।